पंजाबी सिंगर और अक्टर दिलजीत दोसांच का खुमार देश भर में चाया हुआ है। एक यादगार घटना हुई। एक शक्स ने स्टेज पर अपनी गर्ल्फ्रेंट को शादी के लिए प्रपोस किया। जिसे देख कर हर कोई हैरान है गया। इस खूब सूरत पल का वीडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है। की ने शादी के लिए हाँ कही तो उसने लड़की का हाथ शूम कर उसे गले लगा लिया। स्टेज पर परफॉर्म कर रहे दिलजीत ने भी इस कपल के लिए तालिया बजाई और ओडियन से भी तालिया बजाने की अपील की। इसके बाद दिलजीत ने उस शक्स से हाथ मिलाया और लड़की को भी गले लगाया जिसे ये पल और भी खास बन गया। दिलजीत ने इस टूर की शुरुआत दिली में एक मेगा शो के साथ की थी। इसके बाद उन्होंने जैपुर्ड और हैदराबाद में भी धमाकेदार परफॉर्मंस दी। खास बात ये है कि उन्होंने हाल ही में मुंबई को भी अपने टूर की लिस्ट में शामल किया है। दिल लुमनाती टूर सिर्फ शानदार परफॉर्मंस के लिए ही नहीं हैं बलकि कुछ विवादों के लिए भी चर्चा में रहा है। हैदराबाद शो से पहले तेलंगाना सरकार ने दिल जीत को एकल नोटिस भीजा था। इसमें उनसे कहा गया था कि वो अपने गानों में शराब, ड्रग्स या हिंसा को बढ़ावा देने वाले कंटेंट का अस्तमाल नहीं करेंगे। साथ ही नोटिस में ये भी कहा गया कि शो में बच्चों का इस्तमाल ना हो और तेज आवाज और चमकती हुई लाइट से बचा जाए जो बच्चों के लिए हानिकारक हो सकती है। एहंतबाद में परफॉर्मेंस के दौरान दिलजीत ने इस नोटिस का जवाब देते हुए कहा कि वो शराब के बारे में गाने तब ही बन करेंगे जब सरकार इस पूरे देश में शराब को बैन कर देगी। लखनों में उन्होंने ट्रोलर्स पर तंज कसते हुए कहा कि अगर शराब गानों पर सेंसर्शिब लागू करनी है तो सरकार को फिल्मों में शराब पीने के द्रश्यों को भी सेंसर करना चाहिए। दिलजीत दोसांच ने अपने गानों और परफॉर्मंस से फैंस के दिलों में खास जगह बनाई है। उनके इस टूर की हर परफॉर्मंस ने लोगों का दिल जीता है और वो अपने खुले विचारों और विबाग अंदास के लिए भी जाने चाते हैं।